नमस्ते, मेरा नाम Laxmi Majagahe है। आज हम लोग जानेंगे किचन के ऐसे छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स जिसे फॉलो करके आप अपने घर को, अपने किचन को बहुत ही अच्छा और बेहतरीन बना सकते हैं। और मैं आपको बताऊँ, ये kitchen tips को अगर आप फॉलो करेंगे ना तो आप अपने पैसे भी बचा सकते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए जानते हैं कौन से है वो टिप्स।
सबसे पहले टिप्स एंड ट्रिक्स है हमारे सिंक को लेकर। अक्सर सिंक हमारे जो है वो गंदे हो जाते हैं और इसमें क्योंकि हम रोज़ ही बर्तन घसते हैं तो इसमें जो तेल का दाग वगैरह है ना वो हो जाता है। तो भाई उसको निकाले कैसे, तो करना क्या है, आपके पास में कोलगेट रहती है ना तो नॉर्मली कोलगेट को डालना है। उसके बाद में आपके पास में डिटर्जेंट रहती है तो आप कोई भी डिटर्जेंट जो है वो ले सकते हैं। तो डिटर्जेंट को डालें कम से कम हाफ टेबल स्पून के करीब और उसके बाद में जो स्क्रेबर रहता है जिससे आप बर्तन घसते हैं तो उसके सहायता से इन्हें अच्छी तरह से घस लें। तो आप देखोगे कि इसकी जो चिकनापना है, जो तेल कट का दाग वगैरह है वो पूरी निकल जाती है। मतलब कि ये बहुत ही अच्छी तरह से साफ़ हो जाती है निरमा और कोलगेट के, कोलगेट से। कोलगेट एक क्लीनर का काम करती है, निरमा तो क्लीनर का काम करती है, क्योंकि हम इसको में कपड़े धोते हैं तो कितना मतलब कि क्लीन होता है कपड़े। तो आप उसी तरह से अपने सिंक को भी निरमा और कोलगेट की सहायता से अच्छी तरह से साफ़ कर सकते हैं। तो मैं इन्हें अच्छी तरह से घस ली हूँ। देखिए आप देख सकते हैं इस तरह से अच्छी तरह से घस लेना है। उसके बाद में क्या करेंगे, ये जो स्क्रबर है उसको रख देंगे और इन्हें अच्छी तरह से मैं धो लूँगी। तो आप देखोगे कि इसमें जो भी तेल कट का वगैरह दाग था वो या फिर जो भी दाग थे, क्योंकि सिंक में नॉर्मली हो ही जाता है तेल का, सब्जी का बोलो या फिर हल्दी का जो निकलता नहीं, तो इससे अगर आप साफ़ करोगे तो पूरी जो दाग है वो निकल जाएगी। तो आप देख रहे हैं मैंने धो ली हूँ और हमारी जो सिंक है कितनी अच्छी तरह से साफ़ हो गई है। इसका पूरा जो तेल कट का दाग वगैरह था तो वो पूरे क्लीन हो गया है। तो इस तरह से सिंक को साफ कर ले। नेक्स्ट हमारी टिप्स एंड ट्रिक्स है नींबू को लेकर। अक्सर हम लोग नींबू का यूज़ करते हैं, नींबू के चाय पीते हैं, नींबू के शरबत पीते हैं और ये जो छिलके रहते हैं हम उनको फेंक देते हैं। लेकिन आज के बाद में ये छिलके को आप कभी नहीं फेंकोगे, ये जानने के बाद में। तो उसके लिए आपको वीडियो को जो है ना वो पूरा देखना पड़ेगा। तो मैंने ये नींबू के जो रस है उसको निकाल ली हूँ और ये छिलके हैं उसको मैं बाहर फेंकने वाली थी, लेकिन इसको बाहर फेंकना नहीं है, इसको मैंने हल्का सा सुखा दी हूँ। आप चाहे तो जो जिसका जो तुरंत आपने नींबू निचोड़े हैं उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने हल्का सा सुखा ली हूँ। उसके बाद में क्या करेंगे, इनको लेंगे और इसकी जो अंदर का है वो चीज़ें थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे ताकि इसमें थोड़ा सा एक गड्ढा जो है वो बन जाए। उसके बाद में हम लोग लेंगे इसमें ही लौंग। लौंग बड़े काम का है। लौंग से अगर आप लौंग की धुनी रोज़ ही घर पे दोगे ना तो आपके घर में बहुत ही ज़्यादा अच्छी स्मेल भी आएगी और जितने भी कीड़े मकोड़े रहेंगे, मच्छर रहेंगे वो पूरी दूर होंगी। तो इसमें क्या करना है, लौंग को तोड़ कर डाल दे। उसके बाद में इसमें ही तेल डालना है। नॉर्मली जो आप दिया में लगाते हैं वो तेल डालें या फिर जो पूजा करते हैं वो तेल डालें। तो मैं तेल डालूंगी, तो ये तेल को डाल दे। उसके बाद में इसमें ही कपास डालना है। हमको ये दिया को जलाना है। तो नॉर्मली जैसे हम कपास की बाती कैसे बनाते हैं तो उस तरह से कपास की बाती बना ले और कपास को डाले। देखिए इस तरह से थोड़ा सा गीला कर ले तेल में ताकि हम इन्हें आसानी से जला सके। तो ये मैंने गीला कर ली हूँ। उसके बाद में आपके पास में माचिस होगी तो माचिस की सहायता से दिया को क्या करें, जला ले। देखिए इस तरह से बहुत ही आसानी से जल जाती है, कोई भी दिक्कत नहीं होती। ये गिर रही थी इसलिए मैंने एक चम्मच की सहायता ली हूँ। तो इन्हें क्या करें, माचिस से जला ले तो आप देखोगे कि बहुत ही आसानी से जल जाती है। और ये जो जलती हैं और उसके जो धुआँ निकलता है वो धुआँ बहुत काम के है, क्योंकि वो धुआँ से क्या होता है कि जितने भी निगेटिव एनर्जी रहती है वो पूरी ख़त्म हो जाती है, क्योंकि इसमें लौंग है और जो नींबू के जो छिलका है उसकी जो स्मेल है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्मेल है, तो उससे बहुत सारी चीज़ें जो है वो ख़त्म हो जाती है, जैसे कॉकरोच वगैरह है, बहुत सारी चीज़ें जो कीड़े मकोड़े हैं वो पूरे मतलब कि इसके स्मेल से बिल्कुल मतलब कि आना ही बंद हो जाता है। तो इन्हें मैं सिंक में रख दूंगी, क्योंकि सिंक से बहुत ही ज़्यादा आप रात में देखोगे कि सिंक से कितनी ज़्यादा कॉकरोच वगैरह आती है, कीड़े मकोड़े आते हैं। तो अगर आप रात के लगाकर रखोगे इसको और चुपचाप सो जाओगे और सुबह देखोगे तो इसमें बिल्कुल भी जो कॉकरोच वगैरह रहेंगे वो बिल्कुल नहीं रहेंगे। तो इस तरह से सिंक में रखें इनको जलाकर, तो इसकी स्मेल, क्योंकि इसमें लौंग है और जो नींबू है, नींबू की स्मेल इतनी ज़्यादा स्ट्रांग रहती है कि उससे बहुत कुछ मतलब कि भग जाती है। तो इनको जलाकर ये देखिए इस तरह से सिंक में रखें तो आप देखोगे कि इसके कॉकरोच वगैरह जो भी मच्छर कीड़े मकोड़े आते हैं तो वो बिल्कुल भी नहीं आएंगे। इस तरह से छोटे से उपाय करें, छोटे हैं लेकिन बड़े काम के हैं। इसके बाद में आप कभी भी नींबू को जो छिलके हैं उसको फेंकना नहीं है, इसका इस तरह से इस्तेमाल करें तो आपके कीड़े मकोड़े और जो भी कॉकरोच है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। नेक्स्ट हमारे टिप्स एंड ट्रिक्स है प्याज और आलू को लेकर। हम लोग क्या करते हैं, प्याज और आलू को एक ही टोकरी में रखते हैं, तो क्या होती है आलू जो है वो देखिए इस तरह से सड़ने भी लगती हैं और इसमें से ये देखिए छोटे-छोटे वो आने लगते हैं वाइट वाला, जिससे मतलब कि आलू डबल होता है बोलते हैं या फिर आलू लगता है बोलते हैं इससे, तो ये इस तरह से आने लगती हैं। तो इसलिए आप प्याज और आलू को साथ में नहीं रखें, इन्हें क्या करें हमेशा अलग-अलग ही रखें, नहीं तो क्या होगी आपकी जो प्याज है वो भी सड़ने लगेगी और आलू तो सड़ेगी, मतलब दोनों चीज़ें जो है वो सड़ने लगती है अगर हम प्याज और आलू साथ में रखेंगे। तो इसलिए कभी भी प्याज और आलू के क्या करें हमेशा अलग-अलग टोकरी में या फिर अलग-अलग पॉलीथीन में या अलग-अलग थैले में रखें।